तैमूर फार्म में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त तनवीर शेख। फिर आपके लिए कुछ खास लेके। दोस्तों आज जानेंगे आखिर क्यों झाड़े जाते हैं मुर्गियों के पंख, ये है उसका कारण। तो क्या है उसका कारण, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चैनल पर नवे आओ, चैनल को सब्सक्राइब करने से लाल बटन बेल आइकन भी दिया है। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो फॉलो करना ना भूलें। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दोस्तों, ताकि किसी का फायदा हो। चलो दोस्तों आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आमतौर पर मुर्गियों की एक साल की अंडों की उपज के बाद पंख झाड़े जाते हैं। ये प्रक्रिया चार महीने में पूरी हो जाती है, पर आजकल नई तकनीक के आने के कारण यह प्रक्रिया छः से आठ सप्ताह में पूरी हो जाती है। पंख झाड़ने का मतलब है लंबे समय तक अंडे देने के बाद मुर्गियों को कुछ समय आराम देना और अंडों के दूसरे चक्र के लिए तैयार करना। पंख झाड़ने के लाभ: मुर्गियों के नए झुंड को पालने की लागत कम हो जाती है। मुर्गियों के नए झुंड को पालने की लागत कम हो जाती है। दूसरे चक्र में अंडों का आकार भी बड़ा हो जाता है। पंख झाड़ने से होने वाली हानियाँ: अंडे की उपज पहले चक्र से 10 से 15 प्रतिशत कम हो जाती है। मुर्गियों में मौत की दर अधिक हो जाती है। अंडे की गुणवत्ता कम हो जाती है। खुराक की खपत बढ़ जाती है। पंख झाड़ने के विभिन्न विभिन्न तरीकों का विकास किया गया है, पर सभी तरीकों से पक्षियों पर दबाव पड़ता है। मुर्गियों के नए झुंड को पालने की लागत कम हो जाती है। दूसरे चक्र में अंडों का आकार भी बड़ा होता है। कुदरती और सबसे बढ़िया तरीका वही है जिसमें दबाव कम से कम हो। पंख जल्दी झड़ जाने पर पक्षी जल्दी अंडे देने लग जाए जाएंगे। पंख जल्दी झड़ जाने पर पक्षी जल्दी अंडे देने लग जाएंगे। बहुत सारे तरीकों में कई दिनों के लिए खुराक बंद करनी पड़ती है और रोशनी कम करनी पड़ती है। पानी की मात्रा भी घटानी पड़ती है। नोट, अब हम आपको एक सुझाव देंगे इसके ऊपर। जो झुंड बीमारियों से हरित है हो उनकी ही पंख झाड़ने चाहिए और यह काम माहिरों की देखरेख में ही करना चाहिए। तो दोस्तों आज हमने देखा क्या हमें मुर्गियों के पंख कब झाड़ने चाहिए, क्या है इसके फ़ायदे और कितने हैं इसके नुकसान। तो दोस्तों ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं जो कि आपको बहुत ही फ़ायदेमंद हो। तो चैनल पर नए और चैनल को सब्सक्राइब करने से लाल बटन बेल, बेल आइकॉन भी दिया है दोस्तों, और चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं हूं आपका दोस्त तनवीर शेख और तैमूर फार्म में आपका स्वागत है। Thanks for watching दोस्तों।